हलेलुया, जै मसी, एश्व मसी के महत्वपूर नाम से इस आराधना में हमारे सा जितने भी भाय लोग आप जुड़े हुए हैं, बहन लोग जुड़े हुए हैं, हम आपको स्वागत करते हैं, उमीद रखते हैं कि आप सब सही सलामत हैं इन दिनों में और परमेश्वर के में और आगे बढ़ रहे हैं, हालेलुया, हालेलुया, तो चलिए हमारा इस आराधना को हम शुरू करेंगे परमेश्वर की स्थुति करकर और परमेश्वर से प्राथना करकर कि आराधना पूरे समयों में परमेश्वर की उपस्थिती हम हरहे के उपर हो, हम प्राथना करें धन्यवाद करते हैं धन्यवाद करते हैं परमेश्ड हम आपकी धन्यवाद करते हैं हम आपकी शुक्रिया करते हैं हम आपकी सुती करते हैं कि अब तक आपने हमें जीवन देखर हमें संभाला है हमें अगुवाई किया है हमारे सारे हिर्दे के दरद को अपने सहा है आंसूं क को पोचा है एक मा के तरह एक पिता के तरह हमें तसली देखकर हलेलुया हधायर्य से हमें अभी तक हमें जीवित रखा है परमेश्वर, हम आपकी धन्यवाद करते हैं, हम आपकी सुती करते हैं, सरवशक्तिमान परमेश्वर, सिंगासन पे विराजमान परमेश्वर, हम आपकी आराधना करते हैं, हम आपकी सुती करते हैं, धन्यवाद, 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 जो आराधना के गीत को आ आलिलूया, आपके उपर उतार कर एक छुटकारा के साथ एक आराधना करने के लिए हमें मदद कीजिए परमेश्वर, हमें मदद कीजिए परमेश्वर, आपकी पवित्रात्मा का उपस्तिती, हम हर एक को भरे परमेश्वर, हम हर एक को छुटकारा दे परमेश्वर, एक छु सिंता सब दूर हठा दीजिए हालेलूया पाप से छुटका रहा रोग से छुटका रहा हालेलूया देखकर इस आराधना को आपके महीमा भरा हुआ एक आराधना के तरह हमें अगवाई कीजिए शुरू से लेकर अंत तक परमेशर पवितरात्मा का कृपा हमारे साथ हो हालेलुया आपके हाथ में हम समर्पिन करते हैं एशुमसी के नाम से मांग के हैं पिता आमेन हालेलुया हालेलुया परमेशर इस नयाशाल शुरू होकर अभी तक परमेशर हमें अगवाई करकर आ रहे हैं परमेशर की धन्यवाद करकर हम हमारे इस गीत को हम शुरू करेंगे परमेशर हम सब को आशिश करें हालेलुया आज का दिन यहवा ने बनाया है हम उसमे आनन्दित हो आनंदितो आज का दिन यहुआ ने बनाया है हम इसमें आनंदितो आनंदितो आज का दिन यहुआ ने बनाया है हम इसमें आनंदितो आनंदितो प्रभ को मही मा मिले, चाहे हो मेरा अपमान, वो बड़े मैं घटूं, रहे उसी का ध्यान प्रभ को मही मा मिले, चाहे हो मेरा अपमान, वो बड़े मैं घटूं, रहे उसी का ध्यान आज का दिन यहोवाने बनाया है, हम इसमें आनन्दि थो, आनन्दि थो स्तूती प्रसंसा करे, क्यों ना कुछ होता रहे, उसको हम भाते रहे, चाहे जहां भी रहे आज का दिन यहोवाने बनाया है, हम इसमें आनन्दि थो, आनन्दि थो आता हूं तेरे पास, मुझको है तुझसे आस मुझको कबूल कर ले, पापों से सुद्ध कर दे, मुझको कबूल कर ले, पापों से शुद्ध कर दे, आज का दिन यहोवाने बनाया है, हम इसमें आनन्दि थो, आनन्दि थो आज का दिन यहोवाने बनाया है, हम इसमें आनन्दि थो, आनन्दि थो हालेलूया, हालेलूया परमेश्वर इन आनवे वाले दिनों में परमेश्वर आपके लिए चाहे हम जितना भी अपमान को सहे परमेश्वर, फिर भी सारे चीज़ आपके महिमा के लिए होने के लिए आज इस आराधना का समय में हम विंती करते हैं परमेश्वत प्रभू के महीमा मिलने के लिए प्रभू की महीमा होने के लिए प्रभू का नाम के बढ़ाई के लिए प्रभू के नाम के महीमा के लिए हलेलुया वो जितना भी अपमान को हमने सहना है परमेश्वत इन आने वाल दिनों में उस अप्मान को हम सहे फिर भी एक भी दिन आपके नाम को हमें इंकार नहीं करना है परमेश्वर उस सामर्थ से हमें भरिये परमेश्वर उस परलोग सामर्थ से आज के दिन में हर एक को भरिये परमेश्वर हालेलुया हालेलुया आपके सुसमाचार को प्रचार करने में आपके नाम को हम बताने में हमें कोई भी कठिनाई या कोई भी रुकावट या कोई भी चीज हमें नहीं रोकना चाहिए परमेश्वर हम आवाज उठाकर आपके नाम को हम महीमा करते रहे हालेलुया हम सब मिलकर आवाज उठाएंगे हम साच बजाएंगे हे ये शुमाहान अपना ए घीट सुनाएंगे आवाज उठाएंगे हम साच बजाएंगे हे ये शुमाहान अपना ए घीट सुनाएंगे हे ये शुमाहान अपना ए घीट सुनाएंगे संसार की सुन्दरता में हे रूप तो तेरा ही इने चांद सितारों में है अप्स तो तेरा ही मही मा की तेरी बाते हम सबको बताएंगे हे ये शुमाहान अपना ए घीट सुनाएंगे मही मा की तेरी बाते हम सबको बताएंगे हे ये शुमाहान अपना ए घीट सुनाएंगे दिल तेरा खजाना है एक पाक महुबत का थापा नसका कोई सागर है तुल्फत का हम तेरी महुबत से दिल अपना सजाएंगे हे ये शुमाहान अपना हम तेरी महुबत में दिल अपन सजाएंगे हे ये शुमाहान अपना हम तेरी महुबत में दिल अपन सजाएंगे हम साज बजाएंगे हे ये शुमाहान अपना हे ये शुमाहान अपना ये ये सुनाएंगे ना देख सका कोई तू पाप के सागर में और बन के मन श्याया तू पाप के सागर में ना देख सका हम को तू पाप के सागर में और बन के मन माया तू पाप के सागर में मुक्ती का तु दाता है हे ये शुमाहान अपना हम सब को बताएंगे मुक्ती का तु दाता है हम दुनिया को बताएंगे हे ये शुमाहान अपना ये गीत सुनाएंगे आवाज उठाएंगे हम साज बजाएंगे हे ये शुमाहान अपना गीत सुनाएंगे आवाज उठाएंगे हम साज बजाएंगे हे ये शुमाहान अपना गीत सुनाएंगे हालेलूया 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 सर्वशक्तिमान परमेश्वर हालेलूया हम अब क्या राधना कर रहे हैं हालेलूया कोई भी अभी चुप नहीं रहिए परमेश्वर पवित्रात्मा सर्वशक्तिमान परमेश्वर जो संघासन में विराजमान है वो परमेश्वर की सुती करते रहिए आपके गहरे हिर्दय से हालेलूया मुझ खोलकर आवास को उठाकर हालेलूया वो उन्नती परमेश्वर है वो पवित्रा परमेश्वर है वो राजादी राजा है वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर है वो फिर से आने वाला खुदावन है हम आपके आराधना करते हैं हम आपके सुती करते हैं हमें पवित्रा बनाने वाले परमेश्वर, हालेलूया, हमारे पापों को शमा करके, हमारे आक्रमों को शमा करकर, हमारे धर्म कामों को शमा करकर, हालेलूया, हालेलूया, हमें अपने साथ लेके जाने वाले एक ही खुदावन परमेश्वर की सुती करते हैं, हम आपके सुती क हम आपके आराधना करते हैं, हम आपकी बढ़ाई करते हैं, आलेलुया, आलेलुया, रीगा मानामा शबाला बारबा, धन्यवाद बोलते हैं, आलेलुया, आपकी सुती करते हैं, आपके आपकी एक मात्र पवित्र परमेश्वर है, आप पवित्र परमेश्वर है, आप हमारे ह आत्मा में चंगा ही देने वाले परमेश्वर है हालेलूया सही मार्ग को दिखाने वाले परमेश्वर है सैतान के सारे चाल से हमें छुडाने वाले एक ही परमेश्वर एश्व मसी हमा क्या राधना करते हैं सैतान की सारी मार्गों में हालेलूया सैतान से हमें बच्छाने वाले परमेश्वर हालेलूया अंतिन दिनों तर हमें स्तिर करकर अपने साथ लेके जाने वाले है हालेलूया हम आपकी सुती करते हैं हम आपकी आराधना करते हैं हालेलूया आप ही देवता है आप ही खुदा है हालेलूया छिटकारा देने वाला, सामर्थ देने वाला, हालेलूया, पवित्रात्मा से हमें भरने वाले परमेश्वर, हालेलूया, हम आपके आराधना करते हैं, हम आपकी सुत्री करते हैं, धन्यवा, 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 हालेलूया, हालेलूया, हम अमारे आतों को उपर क आज इस समय मैं अपने आपको आपके हातों में मैं देता हूं हालेलुया जैसे कुम्हार एक मिट्टी को अपने हातों में लेखर वो मिट्टी को वो कुमहार जैसे चाहता है वैसे ही वो मिट्टी को बनाता है वैसे ही इस नया वर्ष में इस आराधना का समय में कुमहार के हातों में एक मिट्टी के समान हम आज हमारे हातों को उठाकर आपके हातों में हमें देते हैं आप हमें अगुवाई कीचिए, हालेलुया, सब लोग मिलकर खुद को मैं देता हूं, पूरे दिल से अर्पन करता हूं कुमार के हातों में बर्तन समान, मुझे को बना दे तु मेरे प्रभू खुद को मैं देता हूं, पूरे दिल से अर्पन करता हूं कुमार के हातों में बर्तन समान, मुझे को बना दे तु मेरे प्रभू मैं ठकना जाओं प्रभू, ये जिन्दगी मैं कभी जब तक ये जान है प्रभू, संग तेरे रहना है मैं ठकना जाओं प्रभू, इस जिन्दगी मैं कभी जब तक है जान है प्रभू, संग तेरे जीना है अनुग्रह दे तेरी आत्मा से, ताकी बना रहूं मैं सरवदा अपनी जान दी है मुझे, एशू मैं तेरा हूं पीछे ना हट जाओं मैं, एशू मैं तेरा हूं पीछे ना हट जाओं मैं, एशू मैं तेरा हूं सादे सामत मुझे, खुद को मैं देता हूं पूरे दिल से अरपन करता हूं कुम्हार के हातों में बरतन समान मुझे को बना दे तू मेरे प्रभू, खुद को मैं सब अपने हातों को उठाकर परमेशर से बोलना शुरू कीजिए खुद को मैं देता हूं खुद को मैं देता हूं एक कुमार के हाथों में बरतन समान मैं आज इस दिन आपके हाथों में मैं अपने आपको मैं समर्पन करता हूँ हालेलूया उद्धार की खोश्ण हालेलूया सब मिलकर सब सब मिलकर हाथ उठा कर हालेलूया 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 परमेश्वर हालेलुया, हालेलुया, मैं कभी आपकी सेवगाई करने में, मैं ठकना जाओं परमेश्वर, मैं पवित्रता में रहने के लिए, मैं ठकना जाओं परमेश्वर, हालेलुया, इस जिन्दगी में, आपके नाम को घोशना करने में, मैं कभी मैं ठकना जाओं परमेश्वर, बोलि खुद को मैं देता हूँ, पूरे दिल से आरपन करता हूँ, गुमार के हातों में बर्तन समान, मुझे को बना दे तु मेरे प्रभू, मैं ठकना जाओं प्रभू इस जिन्दगी मैं कभी, जब तक ये जान है प्रभू, संग तेरे रहना है, मैं ठकना जाओं प्रभू इस जिन्दगी मैं कभी, जब तक ये जान है प्रभू, संग तेरे रहना है उद्धार की घोशना करने, सामर से मुझे को तु भर दे प्रभू वचनों पर स्थर रहूं मैं, एशू तेरे आने तर्भू तुझसे लिपटा रहूं मैं, एशू तु काफी है इशू तेरे आने तर्भू तुझसे लिपटा रहूं मैं, एशू तु काफी है सब हातों को उठा कर, खुद को मैं देता हूं पूरे दिल से अरपन करता हूं कुमार के हातों में बरतन समार मुझको बना दे तु मेरे प्रभू खुद को मैं देता हूं पूरे दिल से अरपन करता हूं कुमार के हातों में बरतन समार मुझको बना दे तु मेरे प्रभू हालेलूया, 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 हालेलूया सब परमेश्वर से परमेश्वर से बात कीजिए सारा अधना का समय में बुले में परमेश्वर आप में मुझे स्तिर रहना है आप में मुझे स्तिर रहना है आप से मुझे लिपटे रहना है इस अंसार की कोई भी अबिलाशा है आप से मुझे जुदा ना करे परमेश्वर मेरे आंखों की अबिलाशा है ये कोई भी चीज परमेश्वर आप से मुझे अलग ना करे आप से मुझे दूर होने ना दे आप में ही आप से मुझे लिपता रहना है इन अंतिम दिनों में परमेश्वर जो पवित्रता को आप चाहाते हैं हमसे वो पवित्रता को आज हमें दीजिए परमेश्वे हर एक हम लोग आपके उस पवित्रताई में हमें लिप्टा रहना है परमेश्वे उस सामत से हर एक को आज भरिए हर एक को आज भरिए हालेलूया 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 अंतिम तक स् सिर रहने का ताकत, अंतिम तक आप में लिप्टे रहने का सामर्थ से, आज हर एक को भरिये, हर एक को भरिये, हर एक को भरिये, हालेलुया, पापों से छुटका रहा, हालेलुया, रोगों से छुटका रहा, अधर्म कामों से छुटका रहा, अधर्म चीजों से छुटका रहा हालेलुया एक बहुत बड़े छुटकारा को देखकर आप इन दिनों में हमें यह सारा धना से आप भेजिये परमेश्व है हालेलुया जो जो काम हम करना चाहते हैं उसको हम नहीं करते हैं फिर बलकि जो काम हम नहीं करना चाहते हैं और जो काम आपके नजरों में घ्रिणा है, उसी कामों का हम करते हैं परमेश्व, इस भारी पाप से आज के दिन आप हमें एक छुटकारा दे दीजिए, एक छुटकारा दे दीजिए परमेश्व, हमें पवित्रताई से रहना है, हम नारे शरीर को हम पवित्रताई से हमें बाला है क्योंकि हमारा शरीर आपके कलीसिया है इस कलीसिया को अगर हम कोई बिगाड़ेगा उसको आप बिगाड़ देंगे ये वच्चन हमारे अंदर बात करने के लिए मदद कीजिए परमेश्वर इस संसार को जीतने का ताक्त और सामर्ध से हमें भरिये परमेश्वण हम बलहीन है परमेश्वण फिर भी आपका पवित्रा आत्मा हमें दोहतायत से सामर्ध देखकर हमें अगवाई करने के लिए हम धन्य वाद बोलते हैं इस समय को आपके हातों में समर्पन करते हैं इस आराधरा में जितने भी भाय और बहन परमेशिर भाग लिये हो और उनके आत्मा का छुटकारा के लिए जितने भी भाय प्रात्ना किये हो एक आत्मा में एक बहुत बड़ा छुटकारा को देखकर परमेशर एक अपने समाधान से भर कर अपने अपने जगा पे जाने के लिए बलत कीजिए सुनने वाले वच्चन को आपके हाथ में समर्पन करते हैं आप ही अगवाई कीजिए एश मसी के नाम से मांगते हैं पिता आमेन हलेलुया परमेशर भला है अभी तक हमें गुवाई किया है इस अंतिम दिनों में हम परमेशर की पवित्रताई में स्थिर रहने के लिए हम हर पल परमेशर से प्रात्ना करना है हलेलुया हम सर मिलकर हमारे पवित्र वाइबल में भजन संगीत भजन संगीता का छीएस सथ हम पढ़ेंगे साम 66 धन्यवाद ज्यापन और स्थुति का गीद भजन संगीता का छीएस सथ हम पढ़ेंगे 66 हे सारे पृत्वी के लोगों परमेशर के लिए जजेकार करो उसके नाम के महिमा का भजन गाओ उसकी स्थुति करते हुए उसके महिमा करो परमेशर से कहो तेरे काम क्या ही भयानक है तेरे महा सामर्थ के कारण तेरे शत्रो तेरे चापलुसी करेंगे सारे पृत्वी के लोग तुझे धंडवत करेंगे और तेरे भजन गाएंगे वे तेरे नाम का भजन गाएंगे आओ परमेशर के काम को देखो, वह अपने कारी के कारण मनुश्य को भायोग्य देख पड़ता है उसने समुंदर को सुकी भूमी पर ढाला, वे महानद में इसे पाउं पाउं पार उत्रे वहां हम उसके कारण आनन्दित हुएं, जो अपने पराक्रम से सरवदा प्रभुता करता है और अपनी आँखों से जाती जाती को ताकता है, हटीले अपने सिर ना उठाए हे देश देश के लोगों, हमारे परमेशर को धन्य कहो और उसकी सुती में राग उठाओ जो हमको जीवित रखता है और हमारे पावों को टलने नहीं देता क्योंकि है परमेशर तूने हमको जांचा, तूने हमें चांदी के समान ताया था तूने हमको जाल में फसाया और हमारी कठी पर भारी भोज बांदा था तुने गुडचड़ों को हमारे सिरों से उपर से चलाया हम आग और जल से होकर गए परन्तु तुने हमको उभार के सुख से भर दिया है मैं होंबली लेकर तेरे भवन में आऊंगा मैं उन मनतों को तेरे लिए पूरी करूंगा जो मैंने मुँँ खोल कर मानी और संकत के समय कई थी मैं तुझे मोटे पशूओं की हुंबली मेडों के चर्वी के धूप समय चड़ाऊंगा मैं बक्रो समय बैल चड़ाऊंगा हे परमेश्वर के सब डरवयो आकर सुनो मैं बताऊंगा कि उसने मेरे लिए क्या क्या किया है मैंने उसको पुकारा और उसी का गुणवाद मुझसे हुआ यदि मैं मन में अनर्थ की बात सोचता तो प्रभू मेरी ना सुनता परन्तु परमेश्वर ने तो सुना है उसने मेरे प्रात्ना की ओर ध्यान दिया है धन्य है परमेश्वर जिसने ना तो मेरे प्रात्ना अनसुनी की और ना मुझसे अपनी करुणा दूर कर दी है हालेलुया इसका आखरी वचन को देखिए धन्य है परमेश्वर जिसने ना तो मेरे प्रात्ना अनसुनी की है हालेलुया हमने बहुत सारे संदेश इस प्रात्ना के बारे में हमने सुना है हमें हर पल हमें प्रात्ना में ही रहकर जब हम प्रात्ना करते हैं मन में मन से परमेश्वर की दोहाई दग जब देते हैं परमेश्वर जरूर हमारे दोहाई को सुनते हैं और उस दोहाई के अनुसार हमारे मन के मनतों को परमेश्वर पूरा करते हैं इसलिए इन अंतिम दिनों में हमारा जीवन हम प्राथना में बिताने के लिए एक सामत को हमें परमेश्वर से पूछना चाहिए कि परमेश्वर हर पल मैं मन ही मन आपके साथ में बाते करते रहूं हलेलुया जब हम वैसे करेंगे तो परमेश्वर कभी भी हमारे पैर को तलने नहीं देंगे हलेलुया हलेलुया तो चलिए हम इस अच्छा भजन संगीता के लिए हम प्रात्ना करेंगे और हमारे देशों के लिए हम प्रात्ना करेंगे मेरे प्रिय परमेश्वर, आप कभी भी हमारे पाव को आप तलने नहीं देते हैं, क्योंकि आपने हमें चांदी के समान ताया था, आपने हमें जांचा है, हमारे हिर्दे को जांचने वाले एक ही परमेश्वर आप है, हमें पापों से चुटकारा देकर श्रापों से चुटकारा देकर हमारे अधर्म कामों से हमें चुटकारा देकर परमेश्वर आप ही हमें पवित्र करने वाले एक मात्र पवित्र परमेश्वर है अंतिम दिनों तक हमें स्तिर करने वाले महाप्रभू प्रमेश्वत इस वग्जन संगीता के अनुसार हमारा जीवन को आपके हातों में हम समर्पन करते हैं आप हमें चांदी के थरा ताहक हमें शुद्ध कीजिए हमें शुद्ध कीजिए प्रमेश्वत हमारे प्रातना का उत्तर देने वाले प्रमेश्वर कभी भी आप हमारे पैर को टलने नहीं देते हैं जितना भी भारे मुश्किल क्यों ना हो जितने भी परिशानिया क्यों ना हो जितने भी कठिनाई हमें गुजर के क्यों ना आए फिर भी आप कभी भी हमारे पावों को टलने नहीं देते हम धन्यवाद बोलते हैं इस अच्छे बजन संगीता के लिए हमारे देशों के लिए हम प्राथना करते हैं परमेश्वर इस पृत्वी में जितना भी देश है उस सब को आपके हातों में हम समर्पन करते हैं परमेश्वर इहोवा सारे मानो जाती एश्यु मसीही जिन्दा खुदा है बोलकर जानकारी होने के लिए हम प्राथना करते हैं सारे देश देश के लोक के आंखे कुल जाए कि वो एक सच्छा खुदावन को देख सके जान सके और उस खुदावन एश्यु मसी के हातों से उधार पा सके हम प्राप्थना करते हैं विशेश करकर हम जो देश में रहते हैं और जो देश के द्वारा हम आशिरवात को पाए हैं इस देश को हम आपके हाथों में समर्पन करते हैं इन देश के राजा लोगों को हम आपके हाथ में समर्पन करते हैं आप उन्हें अगवाई कीजिए उनके आंखे खोल जाए और एश्य मसीह जिन्दा खुदा है बोलकर जानकारी होने के लिए हम प्राथना करते हैं सारे देशों में जागरती होने के लिए हम प्राथना करते हैं पहले हर एक मनुष्य अपने पाप को जानकर छुटकर अप प्राप्त करने के लिए परमेशर आप मदद कीजिए आपके हातों में हम समर्पन करते हैं आप ही हमें आगवाई कीजिए एश मसी के नाम से मांगते हैं पिता आमें हलेलुया हमारा कलीसिया का सूचना ये है कि हमारा कलीसिया हर शुकरवार के समय शाम को चार बजे से लेकर छे बजे तक ऑनलाइन में हो रहा है परमेशर का सिद्ध हो तो हम फिर से सब मिलकर हम तो आप सब मिलकर चार बजे से आप तैयारी हो जाएए तैयारी होकर इस आप आनलाइन आरहाधना में भाग लेने के लिए हम विंती करते हैं परमेशर आप आशिश करें चलिए हमारे संदेश के ओर हम ध्यान देंगे हलेलुए एक रिंदी नो में आप सब देशों के लिए प्राफ्ना कीजि नया आप आउच साल कैसा है आरम में भायंगर आप रहरे निया शुरौत ही बहुत भायंकर है बोल रहे हैं देवन एला उच्छी मार्चा कुडियावर। परमेशुर सबको बदल सकते हैं, ऐसा हो कि कुछ कारिया हमें बहुत वेधना दे रही है, फिर भी सही समय पर हमारे परमेशुर सबको बदल देंगे, परमेशुर आप आशिश करें, लगातार हम प्राथना करेंगे, इस दिनों में भी हम पवित्र वच्चन के ओर हम ध्यान क करेंगे, हम लेंगे हमारे पवित्र वाइबल का दूसरा राजाओं का पुस्तक का साथवा दियाए, उसमें एक और दो वच्चन को हम पढ़ेंगे, दूसरा राजाओं का पुस्तक साथवा दियाए, एक और दो, तब एलिसा ने कहा, यहोवा का वच्चन सुनो, यहोवा यों कहता है कल इसी समय सुम्रोन की फातक में साहा भरमैदा एक सेकल में और दो सहल जो भी एक सेकल में भीगेगा तब उस सरदार ने जिसके हाथ पर राजा तक्या करता था परमेश्र के भक्त को उत्तर दे कर कहा सुन चाहे यहोवा आकाश के जरों के खोले तो भी क्या ऐसी बात हो सकेगी उसने कहा सुन तू यही तू यह अपनी आँखों से तो देखेगा परंतो उस अन्न में से कुछ खाना पाएगा अगर आप देख सकते हैं यही दूसरा राजावों का पुस्तक का छटवे अधिहाए में जब आप चप्पिस से लेकर तीस वच्चन तक पढ़ेंगे अपने जनम दिये हुए बच्चों को मार कर और उन बच्चों को खाने वाला एक स्थिती उस देश में आ पढ़ा था इस यह बात के बारे में राजा सुनता है हम पढ़ेंगे वही दूसरा राजावों को पुस्तक का छे अधिहाए का तीसवा वच्चन को हम पढ़ेंगे उस त्री की यह बाते सुनते ही राजा ने अपने वस्तर फाड़े वह तो सहरपना पर टहल रहा था जब लोगों ने देखा तब उनको यह देख पड़ा कि वहाँ बीतर अपनी देह पर टाट पहने हैं जब राजा ये बात सुनते हैं कि सब लोग अपने जनन दिये हुए बच्चों को मार कर पका कर खा रहे हैं तो ये सुनते ही राजा ने अपने वस्तर को फाड़ कर और अपने शरीर के देह के उपर टाट पहन लेते हैं और टाट पहन कर लोगों के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं देखे इस समय पर राजा जो के वस्तर अपने वस्तर को फाड़ कर रिट उड़ते नवना कर आपने देह पर टाट पहन कर देवन के मुनबदाख पही निरकर वेंड़ा हैं कि यह सब चीजें वो राजा करकर परमेशुर के सामने जाकर खड़ा होना था वो राजा क्या किया परमेशुर के सामने नहीं जाकर खड़ा हुआ तो यह सब करकर वो राजा जाकर लोगों के सामने खड़ा हुआ देखे देश में बहुत भाएंकर आकाल हो रहा है उस समय में राजा बोलते हैं इस इतने बड़े आकाल के बीच में मैं परमेशुर के लिए क्यों इंतसार करूँ देश में इतना बड़ा आकाल आपड़ा है तो यह आकाल के बारे में जो समाचार खा ओ समाचार को एलिशा भविश्य दक्ता को भेचता है यह जब एलिशा सुनते हैं तब एलिशा को परमेशुर का वच्चन होता है परमेशिर बोलते हैं कल इस समय में ये सारे हालाद बदल जाएगी तब राजा के पास काम करने वाला एक आदमी बताता है अगर चाहे यहोवा आकाश की जोर के खोले भी तो भी क्या ऐसे बात हो सकेगी पिर भी परमेशिर जो बात कहे थे दूसरे दिन ही वो भयंकर आकाल को परमेशिर बदल देते हैं जब परमेशिर के बातों को हम विश्वास करते हैं जब इस मवित्र बाइबल को हम पढ़ते हैं और ध्यान करते हैं परमेशिर जो बच्चन से हमसे बात करते हैं वो बच्चन को हमें विश्वास करना चाहिए यह वच्चन कैसे मेरा जिंदेगी में होगा बोलकर परमेशिर से प्रसन नहीं पुछना है परमेशिर ने बोला है यह पवित्र बाइबल में लिखा हुआ है अब उन्द पड़िये नडग के मिंड सुली जैसे परमेशों ने बोला है वैसे ही होगा बोलकर नाम विस्वास है किम बोले जब हम इसको विस्वास करते हैं तब परमेशों सब हालात को बदल देते हैं वैसे ही देखे इस इसराइल देश में जब वो भयंकर आकाल होता है वहाँ परमेशों का वच्चन जाता है अगर देर को देर इसी चबी का आरा में कराम वहाँ परमेशों का भविशे दरता प्रातना करता है अड़ित तनाले अंद पंचन देश से तविट्ट मारी पोगिरे ले उसरे दिन ही वो देश से आकाल खतम हो जाता है कुछ समय हमारे जीवन में भी हमारे परिवार में भी हमारे आथ्मिक जीवन में भी कोई समय ऐसा होता है कि आकाल आपड़ता है हम चिबी के मुढ़ियादा पड़िकी हम प्रातना नहीं कर पाते है हम पवित्रता से जी नहीं पाते हैं कुछ समय के लिए कुछ आकाल तो आता है अधे पड़ना कुड़ूंबत ले यहां वै उसी तरह परिवार में भी कड़न में ले कड़न वांग मुड़ियाख कर्च के ऊपर कर्च लेना है जितना भी कमाई आता है वो कमाई पूर फाल्तू चीजे में खर्च हो जाता है तो इस तरीका का एक आकाल भी हमारे परिवार में आता है उस समय में हमें दूसरों को दोशी नहीं टहराना चाहिए हमें ऐसे नहीं बोलना चाहिए कि उसके द्वारा ही मुझे ये काम आ पड़ा था वो उसके द्वारा ही मेरा जीवन में इतना घटी आ पहुंची है बोलकर ऐसे हमको नहीं बोलना परमेशर के समुख में बैट कर मेरे जीवन में इस तरीके का आकाल क्यों आता है मेरे जीवन में इतना घटी क्यों हो रहा है क्यों मैं परमेशर का प्रिय नहीं जीपा रहा हूँ हमें इस चीजों के बारे में सिर्फ परमेशर के समुख में ही पूचना है इसे जब हम परमेशर से पूचेंगे तब परमेशर जरूर हमें दर्शन देकर इसको ठीक कर पाएंगे इंगे निए पात्ति ना इससे विन देसम पौलन देन मोड़ी कर देसम तो देखिए यहां इसराइल जो देश है वो उसमें दूदर मधू बहते हैं फिर भी देखिए इस देश में एक आकाल आ रहा है देखिए इस इस इसराइल देश में आकाल आने का कारण क्या था हम पढ़ेंगे दूसरे राजाओं का पुस्तका चा अध्याई इरुवत ना इरुवत ना इरुवत न जवासने वासिकला तब सुम्रोन में बड़ा आकाल पड़ा और वह ऐसा घिरा रहा की अंत में एक गधे का सिर्चांदी के असी टुकडों में और कप की चोथाई भर कबूतर की बीट पांच टुकडे चांदी तक बीटने लगी इस्रेवेल के विरुद विरुद वो राजा जन्ग लड़ाई करने के लिए शुरू हो गिया इसलिए समरोन देश में बहौत बड़ा आकाल हो पड़ा अंगे सत्रु वान देश के अंदर आया देश के विरुद वो युद करने लगा अंगे पंचम वरा आरमी किरादे तो इसलिए उस देश में आकाला गया अधे पोड़ा दान सत्रु नम्मूलड़ा वाल कैला वैसे ही जब शैतान हमारा जीवन में भी अवण उल्ले वरवद के नाम इड़म कोड़तों में डार जब शैतान हमारे जीवन के अंदर आने के लिए जब हम जगा देते हैं इवे सीरिया में पड़ै वंदु तब यहां देखिए समरोन का सेना आकर यहां राजा को देखिए राजा आपने सहरपणा में था तो देखिए जो उस देश को घेर कर रखे वो सेना वो सेना के विरुद चड़ाई करने के लिए वहां कोई आत्मी नहीं थे तो देखे, सुम्रोण के सेना के विरुद इस देष में से कोई सेना उनको उनसे नहीं लड़ रहे हैं इसलिए वो सेना बड़ा होकर आकात तक आ पहुंचा उस देश में यहना सुसमचार का पुस्तत का दस्वा अध्याय में पथा दस्वा अध्याय का दस्वा वच्चन में बोला गया है मैं इसीलीया आयां हूं कि जीवन पाये और बहुता आयत से पाये देखिए चोर किसी और काम के लिए नहीं पर अंतु केवल चोरे करने और गात करने और नश्ट करने को आता है परमेशुर एशु मसीः अवेगल के जीवन उन्डा ये रिकवं उनको जीवन मिले अधु परिपूरना पड़ा वंदेर इंडिसली चली रहा है और वो जीवन बहुत आयत में हो बोलकर परमेशुर बोल रहे हैं देखिए अगर शैतान हमारे जीवन में प्रवेश करने के लिए हम खुद एक जगा अगर बनाएंगे अगर शैतान हमारे जीवन में प्रवेश करने के लिए पाप और अभिलाशावों का अगर हम जगा देंगे तो हम अगर वो शैतान का विरोध हम खड़े नहीं होंगे अगर वो हमारे जीवन में आने के लिए अगर हम जगा देंगे तो हमारा जीवन में आकर वो आकाल को देगा देखिए जब समरोन का सेना उस इसराइल लोगों को घेर देते हैं उनके विरू जंग लगडने वाला राजा जंग नहीं लड़ा बल्कि सहरपना में ही बैट गया तो इसके निमर्त उस देश में आकाल आपोंचा था ऐसे ही शैतान का विरूद जो हम में और आपको खड़ा होना है अगर हम उसका विरूद हम खड़े नहीं होंगे पिसास इन किरिये के लिए हम जगा देंगे तो पिसास कुंड़ वरे पड़े पावंगल के लिए नाम इड़म कुड़तो मेंडा अगर शैतान जो पाप को हमारे जीवन में लेके आता है वो पाप हमारे जीवन में प्रवेश करने के लिए जगा देंगे तो अगर शैतान हमारे जीवन में आएगा तो क्या होगा अगर शैतान हमारे जीवन में आएगा तो यही उस देश में भी होता है तो देखिए हमारा जीवन में हमारा जिंदगी में आखाल आने का एक कारण है हम शैतान का क्रियर को हमारे जीवन में अन्नुमत्ती देते हैं याकूब का पुस्तक का चौथा अधियाय का सात्वा वचन को हम पढ़ेंगे याकूब का पुस्तक चौथा अधियाय सात्वा वचन इसलिए परमेशर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो याकूब बोलते हैं परमेशर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वहा तुमारे पास से भाग निकलेगा जब तक हम शैतान के विरूद नहीं खड़े हो पाएंगे तो वह हमारे जीवन में प्रवेश करेगा तब हमारा जीवन में आकाल को लेके आएगा आज हम कैसे हैं? क्या आज हम परमेशर के अधीन है? नए तो शैतान को हम हम प्रवेश करने के लिए अनुमती दिये हैं? अगर आज हम परमेश्वर को जगा दी आज अगर हम सैतान को जगा देते हैं वो हमारे जीवन में प्रवेश करेगा और हमारा जीवन में भी वो अक्खाल को लेके आएगा यह दूत निन्डो मिनदाल इसलिए आगर हम शैतान की विरुद अगर हम खड़े हो जाएंगे अगर परमेश्वर एश्यू मसी के नाम से जब हम शैतान की क्रिय का विरुद हम खड़े होते हैं तो हमसे वो दूर भाग जाता है अमारे सोच में, हमारे समझ में पाव उल्ले प्रवेशी के वोदे, जब प्रवेश करता है अमटे सरीर ते पावत की नेराखाद तूंडा आरमी के वोदे तब हमारे शरीर को पाव करने के लिए उक्षाता है वोर ने मिशनाम कंगले मूडी है ये से स्थिती में जब हम आपड़ते हैं तब तुरंथ हमारे आंखों को बंद करके अन्ड़ ये सक्रिस्वी नामत नाले परमेशु एश्यु मसी के नाम से मेरे विरुद जो पाव मेरे जीवन में प्रवेश करने के लिए जो जंग लड़ रहा है उसको में एश्यु मसी के नाम से मैं डांटा हूँ बोलकर जब आप एक पल आंखे बंद करकर वो पाव के विरुद जब आप परमेशुर्प के नाम से प्राथना करेंगे वो पाव आप से दूर चले जाएगा जब हम उस पाव के विरुद हम नहीं खड़े होंगे जब उस पाव को करने के लिए जह हम जगा देंगे वो अंदर आकर हमारे उपर सरकारी करेगा हमें सैतान की विरुद खड़ा होना है क्या हमारे जीवन में वो सैतान कर्ज का अकस्ट को लेके आता है इसा है कि वो बहुत सारे रोग को हमारे परिवारों में लेके आकर बहुत खर्चा करवाता है तो देखिए इस रोग को जो आती है उसके विरुद परमेशिर के नाम से बनाए कम प्राथना करेंगे तब व्याध हमसे दूर भाग जाएगा तो देखिए यहाँ जो राजा देश की रक्षा करना है देवने के मुन्बदाख़ पोई निक्के विंडिया राजा देखिए परमेशुर के सामने जाकर जो राजा को खड़ा होना था वो राजा दाकर लोगों के सामने खड़ा हुआ परमेशुर का मनुष्य एलिसा के निमर्ट परमेशुर उस आकाल को बदल दाले तो देखिये ये बात कैसी हो सकेगी अगर आकाश की जोरके को खोले भी तो ये बात नहीं हो सकेगी तो वैसे एक आध्मी बूलता है तो देखिये परमेश्वर उस देश में अपना कार्य को करते हैं हम पढ़ेंगे दूसरा राजाओं का पुस्तका सात्वा अध्यायका तीन से लेकर पांचवे वचन तक हम पढ़ेंगे चार कोडी फाटक के बाहर थे वे आपस में कहने लगे हम क्यों यहां बैठे बैठे मर जाए यदि हम कहें नगर में जाए तो वहां मर जाएंगे क्योंकि वहां आकाल पड़ा है और यदि हम यहां बैठे रहें तो भी मर ही जाएंगे इसलिए आओ हम आराम की सेना में पकड़े जाए यदि वे हमको जिलाए रखे तो हम जीवित रहेंगे और यदि वे हमको मार डाले तो भी हमको मरना ही है तब वे सांच को अराम की चावनी में जाने को चले और अराम की चावनी की ओ चोर पर पहुंच कर क्या देखा कि वहां कोई नहीं है तो देखिए या वच्छन में हमने क्या पढ़ा कि वहां चार कोडी थे नाम इंगे इंदे साख वेंडे दिनना वो लोग अपने आप से बात कर रहे हैं कि हम यहां यह पढ़कर क्यों मरें हम इस नगर के अंदर जाएंगे वो सम्रोन के सेना के बीच में हम जाएंगे तो वो ऐसे बोलते हैं कि वो सम्रोन के सेना के बीच में जाएंगे वो सेना हमें जीवित रखे तो रखे मार डालना है तो मार डालना है जब ये चार कोड़ी ऐसे बात करकर जब वो जाकर देखते हैं देखे वहाँ सम्रोन के सेना में एक भी आदमी वहाँ नहीं था सुभे एलिसा भविश्य दक्ता भविश्य दिवानी करते हैं तो देखे उस रात में क्या संभव होता है परमेश्वर एक आवाज को वहाँ उठाते हैं जो सम्रोन के सेना सुनता है तो देखे परमेश्वर का जो आवाज जो परमेश्वर वहाँ देते हैं वो आवाज के द्वारा ही वो सम्रोन के सेना वहाँ से भाग जाते हैं उस देश में वो आकाल बदलने के लिए परमेश्वर का आवाज वहाँ आता है परमेशर आप कुछ भी नहीं किये अपने देव दूद को नहीं भेजे और कोई सत्तुर के सेना को परमेशर नहीं भेजा तो देखिए परमेशर के द्वारा उठे आवाज को सुनते ही वो सम्रोंड के सेना वहां से भाग निकलती है वही हम पढ़ेंगे दूसरा राजाओं का पुस्तक का सात्वा धियाए का छे और सात्वा वच्चन हम पढ़ेंगे क्योंकि प्रभू ने आराम की सेना को रतों और घोडों के की और भारी सेना के सी आहट सुनाई थी और वे आपस में कहने लगे थे सुनो इसराइल के राजा ने हिरती और मिस्री राजाओं को बेतन पर बुलवाया है की हम पर चड़ाई करें इसलिए वे सांच को उठकर ऐसे भाग गए की अपने डेरे, खोडे, गदे और चावनी जैसे की तैसे छोड़ चाड़ अपना अपना प्राण लेकर भाग गए उरे नैटल सिर्फ एक ही रात में मुलु देशत तोड़े पंचत तई माच्च मढ़िया है पूरे देश की आकाल को बदलने के लिए परमेश्र की आवाज वहां तक पहुंचता है उरे नैटल सिर्फ एक ही रात में हालात बदलता है उरे देश से तोड़े सिर्फ एक हालात बदलता है तो देखे अगर एक देश का हालात ही बदलता है तो क्यों एक अकेले मनुश्य का जीवन इल्लों वर कुडबत वोड़िया सूलने लेगले माच्छुवदे नहीं तो परिवार का परिस्तिती बदलने के लिए देवने कस्वमा रुकमा क्या परमेश्वर के लिए कठिनाई है ओर सत्तम सिर्फ एक आवाज देवन वरे उंड़न सहय विले परमेश्वर कुछ भी नहीं किए वो इरेचलीन सत्तत देवन के अनप गिराए परमेश्वर एक आवाज को वहाँ पहुंचाते है अंदे पेटा अंदे सीरिये पड़े मुल्लो वोदी इरकर इलना विट्ट विट्ट वोड़ी पोई विटा रहे है जब समरोन का सेना परमेश्वर का उठाई आवाज को सुने तब तुरंत वहाँ से भाग जाते है तो देखिये वोई ही आवाज आज हमारे जीवन में भी सुनाना है तो देखिये यहाँ बात करने लगे हमारे विरोध ये तीरिन राणवतियम तो देखिये हमारे विरोध आराम की सेना को हम चाहाँ वच्चन को पढ़ेंगे क्योंकि प्रभू ने आराम की सेना के रतों और गोडों की और भारी सेना की सी आहट सुनाई थी और वे आपस में कहने लगे सुनो इसराइल के राजा ने हिर्ती और मिस्री राजाओं को वेतन पर बुलवाया है कि हम पर चड़ाई करे यहां देखिये इस वच्चन में बोला गया है कि हिर्ती के राजा को और मिस्री का राजाओं को वेतन पर बुलवाया है कि हम पर चड़ाई करे कौंज योशी पारेंगला थोड़ा सोच कर देखिये अंद देशते मुट्रगा इटन निमीतां यह सम्रोन का सेना ने इस इसराइल देश को घेर रखा था अंगे कोड़ी यह पंचम उंडाई चे और वोई देश में बहुत आकाल भी था सापड़ों के उंडाई में लामल पिल्लेगले समेते सापड़े रारकल खाने के लिए कुछ नहीं था इसलिए अपने बच्चों को मार कर पका कर खा रहे थे अपड़ी अपड़ी आपट सूनने ले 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 मेही हालात में यहीत्ति एरक्च में पनत्ते कुड़ना काड़े अपड़ी आपट्र सोच कर देखिए आराम का राजा जो था वो हिर्ती राजा को और मिसृी देश के राजा को वेतन पर बुलासकता था तो इतना पैसा देखकर ये दोनो राजा को जब बुला सकता था तो देश में क्यों आकाल पड़ता था तो उस जगा पे देखिए देखिए उस सुम्रोन बहुत ज्यानी थे तो वहाँ परमेश्वर उन्हें उनका बुद्धी को बदल देते हैं परमेश्वर अपने लोगों को आशिर्वात करना है तो परमेश्वर का क्रियबो साधारन होगा परमेश्वर के लोग उसको जान जाएंगे पिर पी शत्रू शैतान का लोग जो है या शैतान जो है वो तीतर भीतर हो जाएगा तो देखिए इस समरुन की सेना बोल रहे हैं कि हमारे विरोध हिर्ती और मिष्री के राजा सेना आ रहा है इसलिए जो कुछ अपने पास्ता उसको सब छोड़कर वो भाग निकलते हैं तो देखिए वो जो चार कोडी लोग थे वो जब छामनी में जाकर देखते हैं तो देखिए बहुत से सोने और चांदी उस चामनी में पड़े हुए देखिए और खाना पीना बहुत था तो यह समाचार के बारे में दोड़कर आकर राजा के पस बताते हैं तो जब यह समाचार पूरा देश में भरता है तो सब लोग जाकर उस चामनी में से जितना चीज थे उसको सब ले लेते हैं हम दूसरा राजावों का पुष्टक का साथ बाध्याय का सौलावा वच्चन को हम पड़ेंगे तब लोगों ने निकल कर आराम के डेरों को लूट लिया और यहोवा के वच्चन के अनुसार एक सहा मैदा एक सेकल में और दो सहा जो एक सेकल में बिकने लगा तो देखिए जैसे परमेश्वर ने बोला वैसे ही किया सिर्फ एक ही दिन में परमेश्वर हालाथ को बदल दिये तो देखिए यह हालाथ को बदलने का कारण कौन था और यह देवन अनुपे इरेच्चलीन सक्ताउ तो देखेए परमेश्वर का जो आवाज उन तक पहुंची थी वही आवाज था तो आज हमारे जीवान में हम भी परमेश्वर के आवाज को सुनना है हमारे परिवार में हमारे देश के लोगों परमेश्व की आवाज को सुनने के लिए अगर इस तरीका से अगर हम जीएंगे तो हमारा जीवन में भी तो आवर अगर के लिए अगर के लिए परमेश्व की आवाज को हमें सुनना है तो परमेश्वर किन-कीन का आवाज को सुनते हैं तीन मनुष्यों के बारे में हम सुनकर हम प्राछना करेंगे अधिया आगम इर्वत्य और अमधिहा है तेकलों उत्पती का पुस्तका 21 वाध्याई को हम लेंगे पैलेट पैलेट पैलेटे पत्त मुल्वासनेगे नमाज के किलाम। उसका 17, 18 और 19 वाचन को हम पढ़ेंगे परमेश्वर ने उस लड़के की सुनी और उसके दूद ने स्वर्ख से हाजिरा को पुकार के कहा हे हाजिरा तुझे क्या हुआ मत डर क्योंकि जहां तेरा लड़का है वहां से उसकी आवाज परमेश्वर की सुन पड़ी है उठ अप और उसको एक कुवें दिखाई पड़ा तब उसने जाकर थैली को जल में भरकर लड़के को पिलाया इंगे आगा तन मगन इसमवेले कूट्टी कोंडे या हाजिरा अपने पुत्र इसमवेल को लेकर वणांदर उत्तिले पोखुम पोदे जब वो जंगल में जा रहींदी अगे तनिर इल्ला दे निमीतां वहां उसके पाँ जो पानी था वो खतम हो गया तन दे वो रड़तले पोट्टी विटी इवल तनियागन इंड़ अलुदु कोंडी रिकरा रहा है तब तो अपने बच्चे को एक जगा में रखकर और दूर जाकर रो रही थी आंगे आहर हाजिरा भी बहुत शब्द फुकार कर वो रो रही है वो बच्चा भी रो रहा है परमेशर ने वो बच्चे का रोने का आवाज सुना तब हाजिरा से बात करने लगे वो दोनों का जीवन फिर से अपने पास आने के लिए एक कुएं को दिखाता है तब वो कुएं के पानी को पी कर अपने जीवन को संभाल लेते हैं तो देखिए बच्चा का आवाज परमेशर का समुख तक पहुंचता है तब आहार परमेशर के आवाज को सुनती है तो देखिए हमारे आवाज को परमेशर के समुख में हमें उठाना है जब हमारा आवाज परमेशर के समुख में सुनाई देगा परमेशर का आवाज हमारे जीवन में हमारे कान में सुनाने के लिए परमेशर मदद करेंगे जो 66 भजन संगीता जो हमने आज पढ़ा था उसमें आठवा वचन और अठारा वचन को हम पढ़ेंगे हे देश देश के लोगो हमारे परमेशर को धन्य कहो और उसकी सुती में राग उठाओ और अठारा वचन एदी मैं मन में अनर्थ की बात सोचता तो प्रभू मेरी ना सुनता और उसका उन्नीस वचन परन्तु परमेशर ने तो सुना है उसने मेरी प्रात्ना की ओर ध्यान दिया है यह भजन संगीता में बोला गया है और उसकी सुती में राग उठाओ तो देखिए जो आवाज हम परमेशर के लिए उठाते हैं वो आवाज परमेशर के समुख तक पहुंचना है और हमारे प्रात्ना का आवाज को भी परमेशर के समुख तक उठाना है उन्नीस वचन में देखिए परन्तु परमेशर ने तो सुना है और मेरी प्रात्ना की ओर ध्यान दिया है क्या आज आपके प्रात्ना का आवाज को परमेशर सुनते हैं? क्या आपका आवाज परमेशर के समुख तक पहुंचता है? अगर आपका आवाज परमेशर के समुख में सुनाए देगा तो परमेशर का आवास भी आपके परिवार के जिन्दगी में आपका देश तक पहुँचेगा तब आपका जीवन वहाँ संभल कर रहने के लिए परमेशर जीवेत रहने के लिए वहाँ परमेशर के खोत कर रखेंगे पांच और छे वच्छन को अगर हम पढ़ेंगे, जो आसु बहाते हुए बोते हैं, वे जेजेकार करते हुए लवने पाएंगे, चाहे बोने वाला बीज लेकर रोता हुआ चला जाया, परन्तु वाँ फिर पूलियां लिए जेजेकार करते हुए निश्चे लोट आएगा. जो कोई आसुओं के साथ बोते हैं, वे जेजेकार करते हुए लवने पाएंगे, जब हम आसु बहाकरम प्रात्रा करते हैं, तो हमारे आवाज को परमेशर सुनते हैं, और उसका उत्तर भी हमें देते हैं, आज आपका प्रात्रा कैसे हैं? और एक दिन में एक घंटा प्रात्रा करते हैं? ऐसा है कि काम के निमर्त बहुत ठक गए हो या प्राथना आप नहीं कर पा रहे हैं फिर भी एक घंटा परमेशर के समुख में बैठ कर आपका जो सुदी का आवाज को परमेशर के समुख तक पहुंचा हिए आपके प्राथना के आवाज को परमेशर के कानों में तक लेके जाएए तब आपका जीवन का हालात बदलने के लिए परमेशर का आवाज आप तक पहुंचेगा जब आप बजन संगीत्ता का 29 अध्याय को अगर आप पूरा से पढ़ेंगे वहां बजन संगीता में इस अध्याय में परमेशर के आवाज के बारे में बोला गया है परमेशर का आवाज और जंगल को भी हिलाएगा तो परमेशर का आवचर वन को भी हिला देता है तो देखें यहां इस बच्चे का इस मवेल का रोने का आवाज को परमेशर सुनते हैं अंगे देवने सत्व विली पड़ंगो दे तब वो आवाज को सुनते ही परमेशर का आवाज वहां प्रगट होता है तो वो जंगल में तन्नी तरवे देवन तरंद वुड़ी करता है तो एक कुएं को उनके आँखों में परमेशर ने दिखाया पड़ता है अगर आज आप परमेशर के आवाज को आपके जिंदगी में सुनेंगे तो तो आपके जीवन में जो आकाल है उसको परमेशर बदल देंगे एक देश का आकाल को अगर एक ही रात में परमेशर उसको बदल सकते हैं तो तो आपके जीवन जिनदगी का परिशानयों को बदल दे में सिर्फ ही काफी है दिक्कत क्या है कि हमारा आवाज परमेशर तक नहीं पहुंचता इसलिए हम परमेशर के आवाज को नहीं सुन पाते हैं हमारे हालाद भी नहीं बदलते आज समर्पढ कीजिए एक घंटा में प्राफना करूंगा परमेश्वर स्तुति का आवाज को और प्राथना का आवाज को आज से आपके समूद तक में पहुंचाऊंगा बोलकर समर्पढ कीजिए तब परमेशर आपके जिन्दगी का हालाद को बदल देंगे दूसरा हम पढ़ेंगे न्यायूंग का पुस्तक का तेरा अधियाए दानियूंग के कुल का सोरावासी मानोहो नाम एक पुरुष था जिसकी पत्नी के भांज होने के कारण कोई पुत्र ना था इस त्री कोई यहोवा की दूत ने दर्शन देकर कहा सुन भांज होने के कारण तेरा बच्चा नहीं परन्तु अब तू गर्बवदी होगी और तेरा बेटा होगा इसलिए सावधान रहें कि ना तू दाकमदू या किसी भांती की मदीरा पिये और ना कोई अशुद वस्तु खाए यहां मनवा नामक एक पुरुष्था और उसकी पत्नी भांज थी तो उस मनवा नामक का उस पुरुष्थ का पत्नी के पास देव दूथ आकर एक बात बोलते हैं तू एक पुत्र को जनम देगी और उस पुत्र को तू परमेशर के लिए ही पाल पोसकर बढ़ा करना है तो ये दूथ का बताया हुआ ये दर्शन को जाकर अपने पत्ती मनोहा के पास बताती है तो मनोहा क्या करते हैं परमेशर को देकर अपना दोहाई को देते हैं तो मनोवा ने पर्मेशर से पूँछते हैं, है पर्मेशर तुई इस दूद को बेज़कर ये दर्षन को दिया क्या अंगर सुलूम बोते हैं, अंगर देव दूद तुरिमी मनोवा तंब दीटवंदू मनोवा नर्मने वीट वंदू पेस वामें तो फिर से देव दूत आकर मनोवा के पत्नी के पास बात करते हैं नोवा वच्छन को हम पढ़ेंगे मनोवा की यह बात परमेश्व ने सुन ली इसलिए जब वह स्त्री मैदान में बैठी थी और उसका पत्ती मनोवा उसके संग ना था तपरमेश्व का वही दूत उसके पास आया मनोवा वो इस सत्रत त्रक देवन सेवी कोड़ दार देखे मनोवा जो दुहाई दे रहा था उसको परमेश्वर ने सुना तो फिर से देव दूत मनोवा की पत्नी के पासी आकर बात करते हैं अपावल तिरिपी वरम बोदु, मून पेरा नरतलन निकिरारगल तो जब वो वापस आता है तो तीन लोग वहाँ खड़े होते हैं अपा मनोवा देवदिन टकेकम बोदु जब मनोवा ने परमेश्वर से पूछते हैं तब दूत बोलते हैं मनोवा के पास कि मैंने तेरे पत्नी के पास सब कहा है जैसे मैंने तेरे पत्नी को बोला है उसी तरीके से तेरा पत्नी को जीना है किसके जीवन में परमेश्वर का आवाज सुनाई देता है जो मनुष्यां परमेश्वर का सुच को अपने साथ लेकर चलता है वो ही परमेश्वर का आवाज को सुनेंगे तो देव सित्तते सुमकप अपम्री लिए उपकुड़े का स्था को हमारे साथ हमारा जीवन में चलना चाहिए हर बार सिर्फ हमारे कारियों के लिए ही हमें प्राथना नहीं करना है कलीश्या के लिए प्राथना करना है सेव काईधारियों के लिए प्राथना करना है और देशों के लिए हमें प्राथना करना है जो लोग नश्ठ हो रहे हैं उनके लिए हमें प्राथना करना है परमेश्वर का हिर्दे को भोच को हमारे उपर उठाकर हमें प्राथना करना चाहिए जब हम परमेश्वर का शिद्ध को हम अमारे उपर उठालेंगे तब हमारे जीवन में हम परमेश्वर के आवाज को सुनेंगे वो परमेश्वर का आवास सब तरीके का भांच को वो निकाल देगा हमारे जीवन में जो जो काम एक बड़े रुकावट में है यहला वच्चिन देव निडित्थू पोड़ी गरावर आखर कराएं तो सब को परमेश्र बदल देते हैं पहला हमने देखा नम्मुर्डे सत्तम अवोर्डे सभिखली केक कर पणने वींडों पहला हमने देखा कि हमारा आवाज को परमेश्र के समुग तक हमें पहुंचाना है दूसरा डेव सित्थ देव तिट्थ नाम सुमक्म हो दे जब परमेश्र का सित्थ को हम उठाएंगे अवोर्डे सत्तन अमड़ा वाल के ले कड़न दुवए गरते तब परमेश्र का आवाज हमारा जीवन में आता है सब तरिके के भांज हमारा जीवन से निकल जाता है मुझा वदाहना पातमिंडा तीसरा हम देखेंगे यलिया दिर्कदेश्र वाल के लपातमिंडा यलिया भविशे दक्ता के जीवन में हम देखेंगे वासी कलाम रेंडर राजाकल पर्टमबवा मधिखारम हम पढ़ेंगे फिर से दूसरों राजाओं का पुस्तक का उन्डर राजाकल पहला राजाओं का पुस्तक उसका उन्निस वाधिया आए उसका ग्यारा से लेकर चौदा वच्चन तक हम पढ़ेंगे उसने कहा निकल कर यहोवा के सम्मुक पर्वत पर खड़ा हो और यहोवा पास से होकर चला और यहोवा के सामने एक बड़ी प्रचंद आंधी से पहाड फटने और चठाने तूटने लगी तो भी यहोवा उस आंधी में ना था फिर आंधी के बाद भूकम हुआ तो भी यहोवा उस भूकम में ना था फिर भूकम के बाद आग दिखाई दी तो भी यहोवा उस आग में ना था फिर आग के बार एक दबा हुआ दीमा शब्द सुनाई दिया यह सुनते ही इलिया ने अपना मुहूं चद्दर से डाम पा और बहार जाकर गुफा के द्वार पर खड़ा हुआ फिर एक सब्द उससे सुनाई दिया हे इलिया तेरे यहां क्या काम उसने कहा मुझे सेनाउं के परमेशर यहोवा के निमर बड़ी जलन हुई क्योंकि इस्राइल ने तेरी वाच्छा टाल दी और तेरी वेदियों को घिरा दिया है और तेरे नभीयों को तलवार से घात किया है और मैं ही अकेला रह गया हूँ और वे मेरे प्राण के भी खोजी है यहां इलिया के जीवन को देखिए वो बोलता है मैं परमेशर के लिए बहुत भक्त और वैराग्य था देखिए परमेशर के नाम के लिए जो कोई वैराग्य रहता है और जो कोई परमेशर के नाम के लिए घमड करता है उसके जीवन में परमेशर का आवाज सुनाई देता है यहां इलिया बहुत ठक जाते है और चत्तर धाम कर वो एक पेड़ के नीचे लेट जाते है वहाँ परमेशर के दूत आते हैं उसको उठाते हैं और खाना पिना देते हैं तो देखिए उसको खाने के बाद 40 दिन चलकर एक गुफा के अंदर जाते हैं एक ठकावट के बीच में वो जा रहे हैं इसता कारण क्या था परमेशर इस इसराइल लोगों को बहुत ही भलाई किया है इतना भलाई परमेशर के हाथों से वो इसराइल लोगोंने पाया था देवंडे उडन्मडिके तल्ली विटा रहेल पिर भी परमेशर के वाच्छा को उन्होंने थोड़ दिया दीर्क दरिसेगले कुंडर पोटा रहेल बविशे दक्तां को अपने दल्वार से घात किया अपने देशों में मूर्ती पूझा किया इसलिए यलिया बोलते हैं कि मैं इन मनुशियों के बीच में नहीं रहना चाहता आंडवर नामती मेल वाइता अंद बक्ती वैरा केते निमीटा परमेश्वर के नाम में जितना घमंड और रखे थे यलिया बोलते हैं मैं जीना नहीं चाहता मैं मरना चाहता हूं बोलकर एक गुफा के अंदर जाकर खड़ा हो जाते हैं अपने अंडवर ने मिलीए सत्यत हैं के कार में किरान तभी परमेश्वर का इधीमी आवाज को अलिया सुनते हैं नेंगे पताव वसनतला वाज ही ना दसवा बच्चन में अगर आप पढ़ेंगे पनोरा वसनतला है ग्यारावा वच्चन में तभी परमेश्वर का इधीमी आवाज को सुनता है जब उस धीमी आवाज को अलिया ने सुना एक चादर से अपना मुग को ढांप लिया और बहार आया और गुफा के द्वार में परमेश्वर के सामने खड़ा हो गया अलिया भविश्य दक्ता का एक अच्छा चीज क्या है अलिया को पहले से ही परमेश्वर के सामने खड़े होने का एक अनुपव था अपने अपने अपट मनुष्य दा किभी को अपे सोंद पड़त रिकरा तो ऐसे अन्पव को पाया हुआ है वही मनुष्य थक जाकर गुफा के अंदर जाकर लेट जाता है अज फिर से परमेश्वर के समुख में के सामने उस एलिया को लेकिया कर खड़ा करने के लिए परमेश्वर के जीवन में एक दीमी आवाज से बात करते हैं उतना थकावण के बीच में था फिर वे वेलिया के अंदर परमेश्वर के लिए घमंड था तो देखे उस वेलिया के निमर परमेश्वर इलिया से बात करते हैं आज हमें परमेशर के लिए कितना घमंड है हम कितना तक परमेशर के लिए घमंड करते हैं परमेशर के लिए घमंड करके अच्छा गवहाई बनकर जहां हम काम करते हैं क्या वहां बहुत सच्चाई से रहते हैं क्या मनुष्य दूसरे मनुष्य लोग हम पर भरोसा करने के तरह हम जी रहें हैं क्या बजन संगीता में दाविद बताते हैं बजन संगीता का 20 वा अध्याय का साथ से लेकर नौवा वच्छन तक हम पड़ेंगे किसी को रतों का और किसी को घोडों का भरोसा है परन्तु हम तो अपने परमेश्वर यहोवा ही का नाम लेंगे वे तो जुग गए और घिर पड़े परन्तु हम उठे और सीधे खड़े हैं हे यहोवा बचा ले जिस दिन हम पुकारे तो महाराजा हमें उत्तर दे देखे हम किसी के उपर हम भरोसा नहीं करना है सिर्फ परमेश्र के नाम के उपरिया में भरोसा करना है आठवा वचन में बोला गया है में तो जुग गए परतो हम उठे और सीधे खड़े हैं जब हम पुकारते हैं तो महाराजा हमें उत्तर देंगे जब परमेश्र का आवाज को हम सुनते हैं तब परमेश्र का आवाज में मेरा जीवन में प्रगट होगा तो वो परमेश्र का आवाज मेरा जीवन का सब हालात को बदल देगा बोलकर ऐसे दावुद राजा बोलते हैं अम्रे में परमेर का ओपर जो घमट या तो वायराग्य में गाते हैं कुछ लोग होते हैं कि भोग वह श्युर्ट से बात करता है है पिर भी उनका काम देखी है तो कुछ भी नहीं है सिर्फ बाते में ही नहीं हमारे क्रिये में भी हम परमेशर के लिए वायरागी या तो घमण को दिखाना चाहिए यलिया भविछे दता अपने क्रिये में दिखाया कि वो परमेशर के ऊपर इतना घमण है पहला राजाओं का पुस्तक का अठारा अधियाए में अगर आप पढेंगे जो टूटा पड़ा जो वेदी था उसको वो फिर से बनाता है पिर उसके उपर बलियों को रखता है और जब वो परमेशर को पुकारता है तब परलोग से वो अगनी उतर कर आया और वो बली को चला डाला इतना अग तक एलिया ने परमेशर के उपर अपना वैरागिये को घमिट को रखे थे पिर भी देखे जब इसराइले लोग परमेशर से रखा हुआ वाचा को जब तोड देते है और परमेशर के विरुद जब मूर्ती पूजा करना शुरू करते है तब एलिया ने बोला कि इन लोगों के बीच में मुझे नहीं रहना आज भी देखे हमारे तरह शरीर को लेकर ही एलिया परलोग में है आज अपने शरीर के साथ वो दोनों परलोग में है इतना तक उन्होंने परमेशर के लिए घमंड रखा जब हम भी उतना तक परमेशर से घमंड रखेंगे तब परमेशर अपने आवाज को भी हमारे जीवन में प्रगट करेंगे तो परमेशर का वो आवाज हमारे जीवन में जितना भी आखाल है उसको बदल देगा सब हालात को आवाज बदलेगा सिर्फ एक फल काफी है एक धीमी आवाज काफी है आपके जीवन को बदलने के लिए इसके लिए हमें क्या करना है आपका आवाज परलोग तक पहुंचना है आपके स्तुती का आवाज को जबतीन सत्यत आवाज और ब्रातना का आवाज को देव उडे सेविगल केट के मिड़ी आखनेंगें दुनी के पनबोदे परमेश्वर के कान सुनाई देने तर जब आप आपके आवाज को उठाएंगे आवडे सत्तों उडवाल के ले कटंद वरों तब परमेश्वर का आवाज आपका जीवन में आएगा उडवाल के ले कोड़ इल्ला वणा अंदर अंगे राधीर पन्नों आपके जीवन में जितना भी वण है वो वण को वो आवाज हिला देगा उडवाल के लिए परमेश्वर पानी के जोरके को खोलेंगे आप हवा को भी नहीं देखेंगे बारिश को भी नहीं देखेंगे पिर भी आपका स्थान जो है वो हरियाली बन जाएगा इसलिए आपको समर्पन कीजिए आप ऐसे समर्पन कीजिए कि प्रत्ति दिन मेरे आवाश को मैं परमेश्वर तक पहुँचाओंगा मेरा सुधी का आवाश को मेरे प्राथना का आवाश को अवर नालम परलवतले दुनी के पणवें इन इसले उपप कुड़ेंगे प्रती दिन में परमेशर के समुक्त पहुंचाओंगा बोलकर अरपन कीजिये कत्तोडे सत्तों गल्लवाल के लेकड़न दुवार अपने आवाज को आपके जीवन में प्रगट करेंगे हम सब अपने आँख बंद करकर एक अरपन के साथ आवाज उठाएंगे हम साज बजाएंगे आवाज उठाएंगे, हम साज बजाएंगे, हे इशु महान अपना, एगीच सुनाएंगे, हे इशु महान अपना. एगीच सुनाएंगे, ना देख सका हम को, तू पाप के सागर में, और बन के मनुश्य आया, तू पाप के सागर में, मुक्ति का तु दाता है, दुनिया को बताएंगे, हे इशु महान अपना, एगीच सुनाएंगे, आबाज उठाएंगे, हम साज बजाएंगे, हे इशु महान अपना, एगीच सुनाएंगे, हे इशु महान अपना, एगीच सुनाएंगे, हालेलूया, हालेलूया, परमेश्वर पवित्रात्मा, कितने दिन हमने आपके आवाज को ढुकराया है, कितने दिन हम आपके वच्चन को ठुकराया है, कितने समय ऐसे थे कि आपने हमसे बात करने को चाहा, आपने आपके आवाज को, आपके उस धीमी आवाज को हमारे तक पहुंचाने की कोशिश की, फिर भी हमने उसको सब ठुकराया परमेश्वर, आज का इस संदेश के लिए हम धन्यवाद बोलते हैं, आज से हमारा जीवन को आपके समुग में हम अर्पन करते हैं कि, आज से हम भी हमारे आवाज को आप तक हम उठाएंगे, ताकि हम आपकी उस धीमी आवाज को सुन सके, परमेश्वर, हमारा हालात ऐसा हो कि हमारा जिन्देगी पूरा आकाल में पड़ा है, या तो कोई अच्छे आशिरवादों को मिलने के लिए रुकावट को लेके एक भांच के तरह हम जी रहे हैं, आज हम समर्पन करते हैं कि हम हमारे आवाज को उठाएंगे, हम आपके समुख में हम बैठेंगे, हम आपके पवित्र वचनों में स्तिर रहकर, पवित्र वचनों में जो आप बात करते हैं उसको हम सुनेंगे, आपके स्तुती करेंगे, आपके आराधरा करेंगे हम भी आपका धीमी आवाज को सुनना चाहते हैं आंधियों के बीच में, भूकम के बीच में, अगनी के बीच में परमेश्वर हम आपके आवाज को सुनना चाहते हैं हम आपके नाम के लिए वेरागी रहना चाहते हैं घमंड रहना चाहते हैं परमेश्वर हमें मदद कीजिए परमेश्वर हमें मदद कीजिए हालेलुया इस नया वश में इन साल में हम और भी आपसे नजदीक आकर आपके आवाज को सुनना चाहते हैं परमेश्वर आपके नाम के महीमा के लिए हम जीना चाहते हैं परमेश्वर इस अच्छे संदेश को दिए पास्टर को उनके परिवार को उनके बच्चों को परमेश्वर आप आशिश करकर परमेश्वर आप उनके चारों और आपके सीमा बनाकर उन्हें आशिरवात करकर उन ये कारिय हमारे जीवन में करना आपको बहुत बहुत ही ऐसे कम समय में आप कर सकते हैं परमेश्वर्ट। आपको करने के लिए हमारे लिए एक स्थान दीजिए हमारे लिए एक स्थल दीजिए हम सब भाई बहन सब मिलकर आपके आराधना आपके समुख में आकर हमारे बलियों को चड़ाने के लिए एक द्वार खोलिए एक द्वार खोलिए परमेश्य गुफा के द्वार तक आपने इलिया को भेंटी करने के लिए आए वैसे ही हम भी आपसे भेंट करने के लिए हमें एक द्वार खोल कर दीजिए परमेश्य एक जगा को दीजिए परमेश्य आप मदद कीजिए यह जल्दी ही कर देंगे हम विश्वास करते हैं हमारे वकलीसिया के सारे भाई लोगों के लिए हम प्रात्थना करते हैं उनके काम के लिए हम प्रात्थना करते हैं उनके परिवार के लिए बच्चों के लिए उनके माता पिता के लिए सब मन्नतों के लिए हम प्राथना करते हैं परमेश्वर सब चीज़ को संभव कर लीजिए परिवार के आकाल को सब परमेश्वर बदल दीजिए हम प्राथना करते हैं आप ही अनुग्रह कीजिए आपके अनुग्रह के दुआरा हमें अगवाई कीजिए परमेश्वर एश्व मसी के नाम से मांगते हैं पिता आमेन प्रभु एश्व मसी का कृपा पिता परमेश्वर का प्रेम और पवित्र आत्मा का सौभागेता आज और हर पल हमारे साथ होते रहें आमेन आलेलूया जै मसी